तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, ये जो Trading सेटअप है तो निफ्टी, बैंक निफ्टी या स्टॉक में किसी भी दुनिया के इंस्ट्रूमेंट में जाएंगे तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके लिए क्या करना है, आपने ऐसा एरिया आपके चार्ट पर जो है तो आइडेंटिफाई करना है जहाँ से जो है तो प्राइस क्या हुआ है, सडनली जो है तो बड़े-बड़े कैंडल बनाते हुए ऊपर या तो नीचे गया है। जैसा कि यहाँ पर अगर देख रहे होंगे, इस यहाँ पर क्या हुआ है कि यहाँ पर जब प्राइस जो है तो वो नीचे आ गया और उसके बाद में जो है तो यहाँ पर एक डोजी बनाया। डोजी का क्या मतलब होता है, इनडिसीजन होता है। और उसके बाद में जो है तो बड़े-बड़े कैंडल बनाते हुए जो है तो प्राइस सडनली जो है तो ये ऊपर चला गया है। इसका मतलब क्या होता है ये मैं आपको सिंपल बताता हूँ। इसका मतलब है कि इस लेवल पे जो है तो ये डिमांड जोन है। ये क्या हुआ, ये हुआ डिमांड जोन। तो अब आपने नेक्स्ट टाइम क्या करना है कि प्राइस का पेशेंटली वेट करना है। आपने उसके पहले जो है तो ये इस लेवल को, ये जो डोजी बना है, हमने प्राइस में जो है तो मूवमेंट आने के पहले जो है तो हमारी एंट्री होनी चाहिए। जो रिटेलर होते हैं वो क्या करते हैं, प्राइस में मूवमेंट आने के बाद में वो एंट्री करते हैं, लेकिन प्रोफेशनल ट्रेडर वैसा नहीं करते हैं। प्रोफेशनल ट्रेडर जो होते हैं तो उनकी वजह से वो जो होता है मूवमेंट आने के पहले ही वो एंट्री कर लेते हैं और रिटेलर की जब मूवमेंट आता है तो बाद में उनके फोर्स की वजह से जो प्रोफेशनल होते हैं उनका प्रॉफिट बनता है। तो नेक्स्ट टाइम अब आपने क्या करना है, ये जो जहाँ से प्राइस क्या हुआ है इस लेवल से जो है, इस लेवल से तो वो ऊपर चला गया है। तो अब हमने क्या करना है कि ये जो जहाँ से प्राइस ऊपर गया है, रिवर्स हुआ है, इसको जो है तो इस एरिया को हमने आइडेंटिफाई करना है और इसका, इस कैंडल का जो है तो हाई और लो जो है तो हमने मार्क कर लेना है। इसको जब आप मार्क करेंगे तो नेक्स्ट टाइम क्या करना है आपने, प्राइस जब भी इस तरह से कभी भी हो सकता है वो वन वीक में आए, वन डे के बाद में आए, या तो प्राइस कभी भी इस लेवल पे आ सकता है। तो आपने क्या करना है कि सिंपल प्राइस जो है तो इस लेवल पे आने का जो है तो आपने पेशेंटली वेट करना है। अब आपके लिए जो है तो इस लेवल पे क्या हो जाएगा, इस लेवल पे जो है तो विदाउट यहाँ पर जो है तो हेजिटेशन आपका जो है तो वो लॉन्ग एंट्री यहाँ पर जो है तो वो बनना चाहिए। इस तरह से आपके लिए एंट्री कहाँ पर हो जाएगा, आपका एंट्री हो जाएगा सेम, आपको कोई भी यहाँ पर डाउट करने की ज़रूरत नहीं है।
इस तरह से आपकी जो है तो वो एंट्री हो जाएगी और प्राइस जो है तो यहाँ से जो है तो आपका टारगेट कौन सा हो जाएगा, फिर आपका टारगेट जो है तो ये वाला हो जाएगा। सीधे से सिंपल सी बात है, ये जो सप्लाई और डिमांड के हिसाब से यहाँ पर जो है तो ये काम करता है। तो लेकिन उसके लिए आपने सेटअप का इस तरह का बनना चाहिए, यानी कि इस बीच में जो है तो रेड कैंडल एक आधा हुआ या तो छोटा सा हुआ वो चलेगा, लेकिन जो है तो स्ट्रांग जो है तो ये डिमांड जोन होना चाहिए, इसको आपने ध्यान में रखना है। इसके अपोजिट मैं आपको अभी एक सप्लाई जोन का एक एग्जांपल बताता हूँ और उसके बाद में जो है तो मैं आपको प्रैक्टिकल चार्ट के ऊपर लेके जाता हूँ और लेटेस्ट का जो Price Action है निफ्टी बैंक निफ्टी का, उसमें मैं आपको इसको बैक टेस्ट करके दिखाता हूँ। उसी तरह से आप अगर सप्लाई जोन के ऊपर अगर बात करेंगे तो प्राइस ने क्या किया, मान लो यहाँ से ऊपर चला गया और यहाँ पे जो है तो ये डोजी बनाया, डोजी का मतलब होता है इनडिसीजन। और उसके बाद में क्या हुआ कि प्राइस जो है तो वो बड़े बड़े कैंडल यानी कि बिग बार बनाते हुए जो है तो वो नीचे चला गया इस तरह से। तो आपने क्या करना है, अब नेक्स्ट टाइम आपके लिए जो बाइंग और सेलिंग का डिसीजन कहाँ पे होना चाहिए वो होना चाहिए। पहले तो आपने इसका ये कैंडल का जो है तो इसका हाई और लो मार्क कर लेना है इस तरह से। अब आपने पेशेंटली क्या करना है, वेट करना है प्राइस का जो है तो इस लेवल पे आने का, इस बॉक्स के अंदर प्राइस आनी चाहिए। अब मान लो प्राइस ने क्या किया कि प्राइस इस तरह से जो है तो यहाँ पर प्राइस आ गया। अब आपके लिए जो है तो इस विदाउट आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए, आपकी यहाँ पर जो है तो वो क्या हो जाएगी आपके लिए यहाँ पर शॉर्ट एंट्री हो जाएगी और आपका जो स्टॉप लॉस है तो वो इसके ऊपर आ जाएगा और आपका टारगेट कहाँ पर आ जाएगा, ये आपका टारगेट आ जाएगा। जो नेक्स्ट आपके लिए यहाँ पर जो है तो जो सपोर्ट का लेवल है वो कौन सा लेवल है आपके लिए नेक्स्ट, ये वाला, तो यहाँ पर आपका टारगेट हो जाएगा। इसके बाद में मैं आपको प्रैक्टिकल चार्ट पे लेके जाता हूँ। अब यहाँ पे अगर देखेंगे तो आपके चार्ट पर जो ये प्रैक्टिकल चार्ट दिख रहा है ये बैंक निफ्टी का चार्ट है और इस लेवल पे अगर देखेंगे तो यहाँ पे इस लेवल पे क्या हुआ है, यहाँ पे अगर देखते हैं यहाँ पर मैं जहाँ मैंने ये एरो जो है तो मार्क किया है, तो यहाँ पर अगर देखेंगे तो उसके बाद में प्राइस ने क्या किया है, प्राइस यहाँ से जो है तो सडनली बड़े बड़े जो बिग बार होते हैं उनको जो है बनाते हुए प्राइस ऊपर चला गया है। तो आपके लिए ये जो लेवल है तो ये क्या हो गया आपके लिए, ये हो गया आपके लिए डिमांड जोन इस तरह से। तो अब हमने क्या करना है, इसका जो हाई और लो है इसको सबसे पहले तो हमने मार्क कर लेना है। किस तरह से मार्क करेंगे हम, सिंपल है, जो जिस कैंडल ने जो है तो प्राइस को ब्रेक किया है तो इसका हाई मार्क कर लिया और इसका हमने लो मार्क कर लिया।
अब इसके बाद में जब भी प्राइस जो है तो इस लेवल पे आएगा तो हम जो है तो वो ट्रेड डिसीजन लेंगे। तो इसके बाद में मैं इसका अब रिप्ले मोड जो है तो ऑन करता हूँ और हम इसके बाद में Price Action देखेंगे। तो यहाँ पे अगर देखेंगे हमने पेशेंटली वेट करना है प्राइस का जो है तो इस लेवल पे आने का, इस लेवल पे आने का। और उसके बाद में मैं आपको डीप में बताता हूँ कि इसके ऊपर आपने ट्रेड कब आइडेंटिफाई करना है और उस आपको मैं दोनों में एग्जांपल बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे अगर देखते हैं तो प्राइस जो है तो ये तेरह अक्टूबर को प्राइस यहाँ तक आया लेकिन यहाँ पर नहीं आया है, तो आप जो है तो ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। अब नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी के बारे में हम देखते हैं, सिर्फ यहाँ पर अगर देखेंगे ये प्राइस यहाँ पर आ गया और यहाँ से जो है तो जो हमने वहाँ पर जो लेवल मार्क किया था ठीक वहाँ से प्राइस ने क्या किया, यहाँ पे अगर देखेंगे तो ठीक प्राइस ने वहाँ से जो है तो सपोर्ट ले लिया और प्राइस जो है तो यहाँ से अब ऊपर चला जाएगा। तो आपका जो है तो स्टॉप लॉस कहाँ पर हो जाएगा, आपका स्टॉप लॉस यहाँ पर हो जाएगा इसके नीचे, और आपकी जो एंट्री है वो एंट्री कहाँ पर हो जाएगी, आपकी एंट्री विदाउट हेजिटेशन इस लेवल पे हो जाएगी। और आपका टारगेट जो है तो वो सिंपल है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है, आपने वन इस टू का भी आप फॉलो करते हैं तो ये इनफ है आपके लिए। अब यहाँ पर अगर देखेंगे यहाँ से प्राइस ने क्या किया, सपोर्ट ले लिया और प्राइस जो है तो वो ऊपर चला गया। अब मैं आपको दूसरा एक एग्जांपल बता देता हूँ। यहाँ पर अगर देखते हैं इस लेवल पे यहाँ से प्राइस ने क्या किया है, प्राइस सडनली जो है तो वो प्राइस यहाँ से डाउनफॉल हुआ है, यानी कि यहाँ से नीचे चला गया है। तो अब हमारे लिए सप्लाई जोन कौन सा होता है, हमारे लिए सप्लाई जोन हो जाएगा ये वाला। तो इसको भी हमने क्या करना है, इसको इसका हाई और डोजी का और इसका लो हमने मार्क कर लेना है इस तरह से। ये इसको मार्क कर लिया। अब हम क्या करेंगे, पेशेंटली वेट करेंगे प्राइस का जो है तो इस बॉक्स के अंदर आने का, और जैसे ही प्राइस जो है तो इस बॉक्स के अंदर आएगा तो हमारे लिए जो है तो वो शॉर्ट अपॉर्चुनिटी होगी। जैसा यहाँ पे आपको दिख रहा है कि यहाँ से जैसे सपोर्ट लेके जो है तो प्राइस जो है तो ऊपर चला गया, वैसे ही अब नेक्स्ट टाइम हमारे लिए यहाँ पर जो है तो वो शॉर्ट अपॉर्चुनिटी होगी। तो प्राइस सच में यहाँ से नीचे जाता है क्या, वो अब हम देखेंगे। तो यहाँ पर जो है तो प्राइस देखेंगे तो ये यहाँ पर अभी ट्रेड कर रहा है और प्राइस यहाँ पे अगर देखेंगे एग्जैक्टली यहाँ पर वो मार्केट क्लोज हो गया और जो 17 अक्टूबर का जो है तो यहाँ पर गैप अप ओपनिंग हुआ और जो हमने लेवल मार्क किया है ये तो ये यहाँ से जो है तो प्राइस ने क्या किया, गैप अप ओपनिंग होने के बाद भी यहाँ पर जो है तो प्राइस इसके अंदर ओपन हो गया। तो अब हमारे लिए जो है तो ट्रेड अपॉर्चुनिटी कहाँ पर हो जाएगी, हमारी एंट्री इस लेवल पे हो जाएगी और हमारा स्टॉप लॉस इस लेवल पे हो जाएगा। और सिंपल आपको कुछ समझ में नहीं आता है तो सिंपल सा आपने वन is to का जो रिस्क रिवार्ड होता है तो उसको फॉलो करते हुए आपने जो है तो प्रॉफिट बुक करना है। अब हम देखते हैं कि जो हमने ये अभी एंट्री कर ली, मान लो यहाँ पर हमने एंट्री कर ली, तो ये सच में वर्क की है क्या? एंड यहाँ पे अगर देखेंगे तो ये प्राइस यहाँ पे अगर देखते हैं तो ये प्राइस यहाँ से वो यहाँ नीचे आ गया यहाँ तक। तो यहाँ पे अगर देखते हैं तो हमारे लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी थी, यहाँ पे हमने एंट्री कर ली और प्रॉफिट यहाँ पर हमने जो है तो बुक कर लिया। यहाँ पे अगर गौर से आप देखेंगे तो प्राइस यहाँ से जो है तो ऊपर गया है क्या? नहीं गया है। यही होता है सप्लाई और डिमांड Trading. और इसको समझने के लिए जो है आप सिर्फ इतना ही समझ जाते हैं तो आपको बहुत कुछ मार्केट में समझ आ गया, ये आप सिंपल सा अंडरस्टैंड कर सकते हैं। तो इसके बारे में आप अगर डीप में सीखना चाहते हैं, बिल्कुल आप नए ट्रेडर हैं और विदाउट आप जो है तो पैसा भी नहीं गंवाना चाहते। बहुत से लोगों को क्या लगता है कि हम YouTube से वगैरह सीख लेंगे और यहाँ पर जो है तो पैसा कमाएंगे, वैसा कुछ नहीं होता है। आपको अगर सीखना है Price Action के बारे में, इसके बारे में, तो आप मेरे बाकी के वीडियोज़ भी देख सकते हैं, या तो आपको बहुत ही एडवांस लेवल पे जाना है विदाउट अपना पैसा जो है तो लूज़ किए बिना, तो आप मेरे कोर्स को भी ज्वाइन करने के बारे में सोच सकते हैं, जिसका लिंक जो है तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। उसके ऊपर क्लिक करके आप मुझे व्हाट्सएप या तो ईमेल के ऊपर कांटेक्ट कर सकते हैं। So thanks for watching, see you in the next video.